पुलिस ने मामला दर्ज करने के बावजुद अभी तक किसी भी आरोपी पर कारेवाही नहीं की है पेडित ने बताया कि गाउं के ही विरिंदर सिंग, मोहन सिंग, हरिंदर सिंग वागोरा उससे पुरानी रंजिश रखते हैं वह 23 जुलाई की शाम को अपने खेतों में काम कर रहा था, तबी आरोपियों ने बैस्पॉल लाठी यादी लेकर उस पर हमला कर दिया और उसकी बाजु तोड़ दी, उन्होंने बताया कि उसका अमरिस सर के गुरु नानक देव अस्पताल में इलाज किया और डॉक्टर की मेडिकल रिपोर्ट के अधार पर पुलिस ने तो केस दर्ज किया, लेकिन एक माँ बीत जाने के बावजूद आरोपियों को गिरफतार नहीं किया गया, उन्होंने इंसाफ की गुहार लगाते हुए कहा कि दोशी उन्हें अभी भी डरा धमका रहे हैं, उ उक्तदोश्यों पर मुकदमा दर्ज कर दिया गया है, वही उन्होंने बताया कि उक्तदोश्यों द्वारा मामले की इंक्वारे डियेस पी अजनाला के पास विचारा धीन है, मामले की जांच के बाद जो भी सच सामने आएगा उसके आधार पर कारेवाई ही की जाएगी, अमरी सर से आजार टीवी न्यूस के लिए धरमवीर गिल की रिपोर्ट। पुल्सरों कम्रेंट देगे, अहीं आएगे दाखरों के सानु 25 जल्ट में ले आरी, पुल्सरे कोई कारवाई ने किती, आठी दिन बाद साड़े विजुड़ा पर्चे जल्ट लेया, बियान लेया, आएगे उस दो बाद कोई कारवाई ने किती, अहीं SSP साब जे जागे पेश होएं आएगे, अना साड़ी बहुत हरा किती है, ना अना थान फोन के काली किती इप्टी साब नो मिलो, डिप्टी साब को गए है, मेरा बेटा गया हुना किया भी सिर्क पर्चे जाड़ा पर्चे जाड़ा केस में SSP साब आम सिंग दिता, अहीं उनना नो मिले है, उ बाकी मेरे जान से माल दी राखी कीती है, बेटा मेरा कल्दा परा मेरे दी आम पांजे बेटने आप एगा, यह राज नो पी के उसे ललकारे मार देया, यह को मेरे का अर्दा जानी माली नकसान हो गया, तो उस परसहसन जम्मेवार हो ने साने,